हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल study chamber पर। दोस्तों आज हम लोग square यानी वर्ग निकालने की विधि पढ़ेंगे। आइए तो देखते हैं टाइप वन यानी पहला विधि। कह रहा है कि संख्या के अंत में जीरो हो यानी इकाई अंक पे जीरो हो, इकाई के स्थान पर क्या हो। देखिए जैसे ये हो गया इकाई और ये है दहाई, इकाई के स्थान पर क्या है, जीरो है। तो इस टाइप के अंक का कैसे वर्गमूल निकालते हैं, देखिए पहले तो हम आपको रूल बता देते हैं। रूल इसका क्या है कि पहले डिजिट का square करेंगे, फिर जीरो को दूना करके लिख देंगे। पहले क्या कर रहा है, डिजिट का square कर रहा है, फिर जीरो को दुगुना करके लिख देना है। देखिए डिजिट यहाँ क्या है, एक, तो एक का square करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, एक, और फिर जीरो को क्या करना है, दुगुना कर देना है। एक गो जीरो है तो दुगुना करेंगे तो दो गो जीरो होगा। ये क्या हो गया आपका दस का square. वही देखिए चार का square क्या होता है, तो चार का सोलह, फिर दो गो जीरो है तो इसको दुगुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार गो जीरो। ठीक है, फिर देखिए सात का square क्या होता है, सात का square उनचास, और फिर दो गो जीरो है तो क्या हो जाएगा, चार गो जीरो। उसी तरफ देखिए दोस्तों बीस, तो दो का square करेंगे चार और एक गो जीरो है तो क्या हो जाएगा, दो गो जीरो। फिर देखिए दो हज़ार, दो का square करेंगे तो चार और तीन गो जीरो है तो क्या होगा, छः गो जीरो। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ क्या दिया है, साठ, तो छः का square करेंगे तो छत्तीस और एक जीरो है तो क्या हो जाएगा, दो जीरो। फिर देखिए बारह का square करेंगे तो एक सौ चौवालीस और एक जीरो है तो क्या हो जाएगा, दो गो जीरो। उसी तरह देखिए पचास का पाँच का square करेंगे पच्चीस और एक जीरो है तो दो जीरो। ये तो टाइप वन था, बहुत ही आसान था, आप लोग जानते भी होंगे। आप कहेंगे सर ऐसे ही हमको भुलवा रहे हैं, ये सब तो छोटे छोटे बात है, बच्चों को पढ़ाया जाता है, बच्चों वाली बातें हैं, पहला दूसरा तीस, तीसरा में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो बने रहिए दोस्तों, आपका बिल्कुल ही समय ख़राब नहीं होने वाला है। आइए हम टाइप दो लेके आते हैं, फिर आपको देखिएगा कैसे मज़ा आएगा। देखिए दोस्तों ये टाइप टू है।
कह रहा है कि पाँच से अंत करने वाली संख्याओं का वर्ग निकालना। अभी हम क्या बताए थे आपको कि जीरो से जो संख्या अंत करती है यानी इकाई अंक पर जीरो हो। अभी दूसरा टाइप आ गया पाँच से अंत करने वाली संख्या हो यानी इकाई स्थान पे पाँच हो। आइए हम आपको बता देते हैं, देखिए रूल समझा देते हैं। 115 का हमको square मान लीजिए निकालना है तो क्या करेंगे, पहले पाँच का square करेंगे, ठीक है, इधर से लिखते आएंगे। फिर क्या है, ग्यारह है, ग्यारह में एक जोड़ देंगे और फिर उसी संख्या से गुना कर देंगे जो ग्यारह है उसी से। <clears throat> तो क्या हो जाएगा, देखिए पाँच का square करेंगे तो पच्चीस, और हमेशा दो डिजिट लिखना है। <clears throat> उसके बाद ग्यारह में एक जोड़ देंगे बारह, और बारह में ग्यारह को गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ बत्तीस। ये इसका एक सौ पंद्रह का क्या हो गया, square हो गया। रूल समझ में आया, पहले पाँच का square करके दो डिजिट लिखना है, फिर जो संख्या बच जाए उसमें एक बढ़ा देना है और उसी संख्या से गुना कर देना है। आइए देखिए पाँच का square क्या होगा दोस्तों, पच्चीस, दो डिजिट लिखना है, हमने लिख दिया। फिर एक है, इसमें एक जोड़ देना है और इसी संख्या से गुणा कर देना है, तो क्या होगा दो सौ पच्चीस। यहाँ देखिए पाँच का square पच्चीस, फिर दो में एक जोड़ देना है तीन, और दो से गुणा कर देना है, क्या हो जाएगा छः सौ पच्चीस। इसका देखिए पाँच का square पच्चीस, फिर चार में एक जोड़ देना है पाँच, और फिर चार से गुणा कर देना है, क्या हो जाएगा पंचौका बीस। देखिए पचहत्तर का पाँच का square पच्चीस होगा दोस्तों, फिर सात में एक जोड़ देना है आठ, और आठ साते क्या होगा छप्पन। यानी दहाई के अंक पर जो है उसको एक बढ़ा के उसी संख्या से गुणा कर देना है। देखिए नौ का square, इसमें पाँच का square होगा पच्चीस, और नौ में एक जोड़ देंगे दस, दस नवा नब्बे। यहाँ देखिए पाँच का square पच्चीस और दस में एक जोड़ देंगे तो ग्यारह दहा में कितना हो गया एक सौ दस। तो मज़ा आ रहा है दोस्तों, मैं फिर अगला ट्रिक आपको बताने वाला हूँ, आप धैर्य के साथ देखते रहिए। देखिए दोस्तों टाइप तीसरा कह रहा है कि पाँच से शुरू होने वाली संख्याओं का वर्ग निकालना सीखें। अभी क्या बोल रहे थे हम, पाँच से अंत होने वाली। अब आइए पाँच से जो शुरू होती है उसका देखते हैं। देखिए दोस्तों पहले हम आपको रूल बता देते हैं। रूल यहाँ क्या निकालना है, इक्यावन का square. इक्यावन का हमको क्या निकालना है, square. तो देखिए पहले तो हम एक का square करेंगे और हमेशा क्या लिखना है, दो डिजिट। तो इसका दो डिजिट क्या हो जाएगा, जीरो वन। लिखना कितना है, टू डिजिट हमेशा।
तो टू डिजिट लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो वन। उसके बाद क्या बच गया मेरा, पाँच। तो पाँच है, इसमें पाँच से गुना कर देना है और जो इकाई के अंक पर हो उसको जोड़ देना है। तो ये क्या हो जाएगा, पचास पच्चीस और एक छब्बीस। तो आपका क्या हो गया आंसर, छब्बीस सौ एक। ठीक उसी तरह इसको देखिए, इकाई के अंक पर क्या है, तीन, इसका square करना है और दो डिजिट लिखना है। तो तीन का क्या हो जाएगा, नौ। फिर पाँच में पाँच का गुना करना है, पाँच है तो पचास पच्चीस, और इसका क्या करना है, तीन जोड़ देना है, अट्ठाईस सौ नौ। उसी तरह देखिए सात का square उनचास, पचास पच्चीस और सात बत्तीस। नौ का square देखिए नौ नवा इक्यासी और पचास पच्चीस और नौ चौंतीस। फिर उसी तरह देखिए आठ का square आठ अट्ठाईस चौंसठ और पचास पच्चीस और आठ पच्चीस और आठ तैंतीस। तो पाँच से शुरू होने वाली संख्याओं का वर्गमूल निकालना हमने देख लिया, पाँच से अंत होने वाली का देख लिया और जिस संख्या के अंत में जीरो हो उसका देख लिया। आइए अब देखते हैं टाइप नंबर चार। देखिए दोस्तों टाइप चार कह रहा है कि दस, सौ, एक हज़ार इत्यादि संख्याओं के आसपास की संख्या का वर्गमूल निकालने का तरीका सीखते हैं। तो आइए देखिए ये क्या है, सात है। तो दस से कितना कम है, तो आप कहेंगे तीन कम है, तो गुना दस करेंगे, ठीक है, गुना क्या करेंगे, दस करेंगे। सात जो है दस से तीन कम है, गुना दस करेंगे। उसके बाद जितना कम है उतना का square करके जोड़ देंगे। तीन का square क्या हो जाएगा, नौ। हमको तीन का square जोड़ देंगे। देखिए अब दस में सात में से तीन गया, क्या बचा, चार। चार में दस से गुना करेंगे चालीस और तीन का square जोड़ देंगे चालीस और नौ उनचास। उसी तरह से इसको देखिए आठ है, दस से कितना कम है, दो कम है, कर दिए गुना दस। फिर क्या करेंगे, जितना कम है उतना का square क्या हो जाएगा, आठ में से दो घटाएंगे छः और दस से गुणा करेंगे साठ और चार चौंसठ। अब देखिए दोस्तों बारह, ये दस से कितना अधिक है, दो अधिक है, गुना दस करेंगे और दो का square करेंगे। तो यहाँ देखिए बारह में दो जोड़िएगा चौदह, चौदह में दस का गुना करिएगा एक सौ चालीस और दो का square जोड़ दीजिएगा चार, तो एक सौ क्या हो गया चौवालीस। अब देखिए दोस्तों संतानवे, संतानवे सौ से कितना कम है, तीन कम है, और सौ से क्या करेंगे गुना कर देंगे और जितना कम है उसका square कर देंगे और जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा चौरानवे सौ और तीन का square नौ, चौरानवे सौ नौ। ठीक है। अब देखिए एक सौ बारह कितना अधिक है सौ से, तो बारह अधिक है, गुना सौ करेंगे जोड़ बारह का square करेंगे। ठीक है, जितना अधिक है उतना जोड़ देंगे और सौ से गुणा करके फिर जितना अधिक है उसका square करके जोड़ देना है। तो एक सौ बारह और बारह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस में सौ से गुना कर देंगे। ठीक है, एक सौ चौबीस में सौ से गुना करेंगे और फिर बारह का square एक सौ चौवालीस जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा देखिए one two five four four, एक सौ पच्चीस चौवालीस। अब देखिए नौ सौ अंठानवे, नौ नौ आठ, एक हज़ार से कितना कम है तो आप कहेंगे दो कम है। ठीक है, हमने दो लिख दिया, फिर एक हज़ार से गुना कर देंगे, जिसके करीब है उसी से गुना करेंगे, एक हज़ार के करीब है तो एक हज़ार से गुना कर देंगे, कितना कम है तो दो कम है तो इसी का square कर देंगे। अब देखिए क्या हो जाएगा नौ सौ छियानवे, नौ सौ छियानवे, फिर यहाँ क्या आ जाएगा दो जीरो और फिर दो का square चार, ये क्या हो गया आपका नौ सौ अंठानवे का वर्ग हो गया, square हो गया। अब आइए नेक्स्ट तरीका देखते हैं। देखिए दोस्तों एक टाइप पाँच है, कह रहा है कि दो अंकों की संख्या का गुणा विधि से वर्ग निकालना। देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको इसका हम रूल बता देते हैं, फिर इसका करेंगे square. ठीक है, देखिए हमको ए बी का क्या करना है, square करना है। तो पहले तो यहाँ आ जाएगा बी square, फिर टू ए बी, फिर ए square. ठीक है, देखिए इक्कीस का square करना है तो एक का square एक, फिर टू ए बी, यहाँ क्या है टू ए बी, तो दो में दो का गुना करेंगे चार और चार में एक का गुना करेंगे चार, उसके बाद फिर ए square, तो दो का square चार।
अब देखिए फोर्टी थ्री का, तो पहले हम बी का square करेंगे तो यहाँ तीन का square करेंगे नौ, फिर उसके बाद चार तीन बारह दूना चौबीस का चार, फिर चार का square सोलह और दो अठारह, तैंतालीस का क्या हो गया अठारह सौ उनचास। फिर देखिए सड़सठ का करेंगे तो सात का square सात सत्ते उनचास, ठीक है, लेकिन हमको लिखना कितना है एक अंक, क्योंकि यहाँ एक अंक यहाँ भी एक ही अंक लिखे हैं। चार क्या हो गया मेरा हाथ में हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए सात छः के बयालीस और दो से गुना करना है, क्योंकि टू ए बी है ना, तो सात छः के बयालीस और दो से गुना करेंगे तो चौरासी, चौरासी में चार जोड़ देंगे अट्ठासी, अब हाथ में क्या हो गया आठ, उसके बाद छः का square छत्तीस और आठ चौवालीस। देखिए एक का करेंगे तो square एक, उसके बाद तीन दूना के छः, उसके बाद तीन का square नौ, इकतीस का क्या हो जाएगा नौ सौ इकसठ। उसी तरह उनतालीस का करेंगे तो नौ का करेंगे नौ नौ इक्यासी, हाथ में लग आठ, उसके बाद नौ तीस सत्ताईस दूना चौवन और आठ बासठ का दो हासिल छः, तीन का square नौ और छः पंद्रह, पंद्रह सौ क्या हो गया इक्कीस हो गया, ठीक है। लीजिए अगला तरीका हम आपको सिखाते हैं अब।